अमित जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। किस तरीके से देखते हैं इस किसान आंदोलन को जहाँ पे पिज्जा मिल रहा है, एसी लगा हुआ है, किस तरीके से देखते हैं? मन कर रहा है किसानों के आंदोलन में आप भी जाके शामिल हो जाए?
नहीं, मेरी इतनी हैसियत या औकात नहीं है। मैं चाह रहा था कि किसान आंदोलन में जाऊं, लेकिन वहां पे जैसी जैसी गाड़ियां मैंने देखी है, चाहे वो एसयूवी की गाड़ियां थी और वो मर्सिडीज़ की गाड़ियां, और वहां की जितनी सुख सुविधाएं हैं, पिज़्ज़ा और बर्गर और जितने बड़े बड़े डनलप लगे हुए हैं, मेरी औकात नहीं है कि मैं इससे हाई प्रोफाइल किसान आंदोलन में मैं जाऊँ।
हाँ। अच्छा।
और ये जो हाई प्रोफाइल और ये ऐसी व्यवस्थाएं मुझे देख रही है, ये वर्जन 2.0 है। वर्जन 1.0 हमने शाहीन बाग में देखा था, वहाँ पे बिरयानी बट रहा था, पाँच सौ रुपये बट रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
यहाँ पर पिज्ज़ा है, यहाँ कॉफ़ी है, यहाँ पर पता नहीं बिरयानी के साथ साथ और सारी चीज़ें हैं। मुझे मुझे जर्दा पुलाव भी बनने लगा है, जो जिस इस्लामिक कट्टरवाद से और जिस संस्कार, इस्लामिक संस्कार, चूँकि वो जो धर्मांतरण औरंगजेब करवा रहा था और जितने मुसलमान शासक करवा रहे थे उसके खिलाफ सिख धर्म की स्थापना हुई थी, और आज वही लोग हावी हो रहे हैं।
जर्दा भी है।
दरअसल किसान का जो आंदोलन था, जो किसान के लिए, के लिए था, उस किसान के आंदोलन को हाईजैक कर लिया कुछ ऐसे लोग जिसको हम लोग वामपंथी के नाम से जानते हैं, जिनको अर्बन नक्सली के नाम से जानते हैं, जिनको टुकड़े टुकड़े गैंग के नाम से जानते हैं। मैं इसलिए कह रहा हूँ और बिल्कुल स्पष्ट रूप से कह रहा हूँ, यदि आप किसान आंदोलन के नाम पर हमारी सड़कों को जाम करेंगे, आज कह रहे हैं टोल टैक्स बंद खोल देंगे, टोल टैक्स लेने नहीं देंगे, आप जाम करेंगे और आपके मांग क्या होंगे वो स्पष्ट मांग आपके सामने नहीं आ रहे हैं, लेकिन जो स्पष्ट सामने आ रहा है उसमें उमर खालिद की रिहाई, उसमें शर्जील इमाम की रिहाई, उसमें बड़ा बड़ा राव की रिहाई, उसमें सुधा सुधा भारद्वाज के रिहाई। कौन है ये लोग? ये या तो दिल्ली हिंसा के गुनहगार हैं या तो भीमा कोरेगांव के हिंसा, और किसानों का उनसे क्या मतलब? क्या आपने अपने हल में आप उन दोनों बैलों को, उमर खालिद और शर्जील इमाम को लगा करके जोतना है खेत? आप ये बताइए ना, आप कैसे आप कहते नहीं ये जो किसानों को पता ही नहीं था। आपका मंच के सामने बैठे हैं लोग, दस मीटर की दूरी भी नहीं है, और हजारों लोग में सैकड़ों लोग बैठे हुए हैं और हाथों में ऐसे ऐसे बैनर और पोस्टर लेकर के बैठे हुए हैं, और आप कह रहे हैं पता नहीं जी कौन है, आ गए नहीं आ गए। अरे आपका एक बार कोई नारा लगा दे अलग हम मान सकते हैं, जब कोई पूरा पूरा प्ले कार्ड लेकर के बैठा हुआ है तो इसका मतलब है कि सुनियोजित साजिश के तहत है। और आप देख लीजिए ना, वहाँ आंदोलन में के चेहरा कौन कौन है। दो हज़ार नौ में rahul gandhi के आधिकारिक रूप से एडवाइजर, जो इस भारत के राजनीति के दुग्गल साहब है, कोट एंड कोट दुग्गल साहब, जोगेंद्र यादव, जो कभी किसान नेता बन जाते हैं, कभी किसान एक्सपर्ट बन जाते हैं, कभी शिक्षा एक्सपर्ट बन जाते हैं, कभी प्रोफेसर बन जाते हैं, और इस देश में जितना भी देश विरोधी ताकतें होंगी वहाँ पे ये उपस्थित रहेंगे। ऐसे लोग अगर इस आंदोलन का चेहरा बन जा रहे हैं, और वहाँ पर जो स्टाइल हमने शाहीन बाग में देखा है, हम सड़कें जाम करेंगे, खाने पीने का टेंशन नहीं, रहने का टेंशन नहीं, यहाँ पर वहाँ पर शेरनियाँ बताया जाता, वहाँ दादी नानी बताया जा रहा था, वो दादी नानी वहाँ पहुँच गई, वो किसान है। तो किसान दरअसल ये जो बिल आया है, यह जो कानून है ये जिनको परेशान करने वाला था, जो बड़े किसान, जो आढ़ती, वे सब आज किसान बन करके बैठे हुए हैं। और सबसे ज़्यादा बात बताइए, ये जो पंजाब की समस्याएं जो है ना, और इसका समर्थन आप देखिए कनाडा से, आज आज मैं एक चैनल उनका चल रहा है, यूट्यूब चैनल लाइव वहाँ से प्रसारित करते हैं वे लोग, वहाँ मैं देख रहा था कनाडा से इकतीस हज़ार आया, किसी ने बेल्जियम से ग्यारह हज़ार रुपया दिया, मैं अभी तुरंत देख रहा हूँ। आप मुझे एक बात बताइए कि ये जो बाहर और जो बाहर से पैसा आ रहा है, आप कल कनाडा की तस्वीरें देखिए, कल टोरंटो में निकाला है इन लोगों ने खालिस्तान जिंदाबाद का समर्थन, आखिर ऐसे लोगों के खिलाफ आप क्यों नहीं बोल रहे हैं? आप बता दीजिए, अगर किसान आंदोलन कहता है कि हमारा उससे कोई मतलब नहीं है, तो किसी भी किसान नेता ने योगराज सिंह का, जो युवराज सिंह के बाप ने जो गलत स्टेटमेंट दिया हिंदुओं के खिलाफ, उसकी माँ बहनों की जो बेइज्जती की, उसके खिलाफ आपने क्यों नहीं बोला? एक किसान आंदोलन बता दीजिए, किसान आंदोलन के रत जो नेता लोग बैठे हुए हैं। और दूसरा चीज़, आप इतिहास में थोड़ा सा जाइए ना, अब भारत किसान जो ये यूनियन है, आप जब से मैं राजनीति को देख रहा हूँ, विश्लेषण कर रहा हूँ, निन्यानवे से लेके आज तक के ऐसा कोई भी इलेक्शन नहीं है जिसमें आधिकारिक रूप से भारतीय किसान यूनियन ने कांग्रेस का समर्थन नहीं किया हो। अखबार कटिंग आप जाइए सर्च कीजिए, आपके दर्शकों से मैं कहता हूँ आप सर्च कीजिए, भारतीय किसान यूनियन ने ऐसा कोई इलेक्शन नहीं है, चाहे वो प्रदेश का हो या केंद्र का हो, कांग्रेस का समर्थन किया हो। तो ये सारे लोग वही हैं जो शाहीन बाग में थे। दरअसल अपने हार से बेचल बौखलाइट, ये कांग्रेस की पुरानी नीति आ रही है और वामपंथी उनके राजनीतिक एक वैचारिक गुरु भी रहे हैं, एक चोर चोर मौसेरे भाई हैं, ये सारे मिल करके किसानों को और जो मूल मुद्दे थे किसानों के, अब वो आंदोलन उससे ख़त्म हो गया है। अब ये चल गया है अर्बन नक्सल और टुकड़े टुकड़े गैंग का जो लोग हैं उनके समर्थन में ये आंदोलन चल रहा है।
ठीक है, अब ये जिस तरीके से पिज़्ज़ा हो गया, एसी, मोटे मोटे गद्दे हो गए और न जाने कितनी सारी सुविधाएं, आधुनिक सुविधाएं जिनको हम कहेंगे।
हम्म हम्म जी
अभी एक फ़ोटो आई जिसमें फुट मसाज भी वहाँ पे मौजूद था।
हम्म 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 हम्म
तो ये सारी जो चीज़ें हैं, क्या जो विदेशी फंडिंग है, जो ज़ोरदार फंडिंग है, उसकी तरफ इशारा कर रही है?
हम्म। देखिए बिल्कुल बिना फंडिंग के ऐसे आंदोलन होते नहीं हैं। और बताइए, किसान अगर कोई कह रहा है, किसान की पहचान होती है खेत, किसान का रोजगार है कृषि।
हम्म
कोई कह रहा है कि छः महीने में तक हम बैठेंगे यहाँ, एक साल तक बैठेंगे, आपके खेत कौन कर रहा है, आप बताइए ना।
हम्म
और आप देखिए जो छोटे छोटे जो किसान है ना, जैसे ये लोग किसान नहीं है, जो छोटे छोटे खेत वाले जो किसान है ना, उनके ये लोग बड़े ये साहूकार जैसे किसान है, बड़े जमींदार वाली जो सामंतवादी जिसको कहा जाता है ना, वो यही लोग हैं।
जमींदार जिनको कहते हैं, नंबरदार।
छोटे छोटे किसानों को पकड़ते हैं, ला तू मुझे माल बेच, तेरा दो रुपये किलो ले दूंगा। वो किसान बेचारा गरीब है, इनके पास ट्रैक्टर है, इनके पास हर हथियार है, इनके पास आदमी है, जो पुराने दौर में चलता था कि भैया बड़े किसान हैं, ये छोटे किसान हैं। जो बड़े किसान हैं वो पॉलिटिकली स्ट्रांग है, वो पार्टी का सदस्य है। इन सबके होटल्स हैं, अब जाके देख लीजिए ना, ये जो आ, कि शिरोमणि अकाली दल के जितने नेता हैं सबके बड़े बड़े होटल पड़े हुए हैं, बड़े बड़े आलीशान बिल्डिंग्स हैं इनकी, कंस्ट्रक्शन में है। ये लोग छोटे किसानों का आज तक शोषण कर रहे थे।
अब जब एक नया विकल्प आया है कि आप या तो शोषण हो जाए, मैं कह रहा हूँ विकल्प ही, कि अब किसानों पे निर्भर करता है, या तो अपना शोषण करवा लें या तो आप आप दूसरे मंडियों में जाएं। आप कह रहे हैं कि एपीएमसी, आपके मांग क्या था कि आप मंडियों को बर्बाद नहीं किया जाए। सरकारें बार बार कह रही हैं, हम लिखित रूप से दे रही है कि हम मंडियों को नहीं करेंगे। एमएसपी की बात कर रहे हैं, इस बार भी तैंतीस साढ़े तीन तीन लाख किसानों से एमएसपी पे खरीदा गया है फसलें। उसके बाद ये जो वामपंथी, ये योगेंद्र यादव और ये जितने वामपंथी जो कचिया हथौड़ा छाप जो जितने नेता हैं, ये अपने शासनकाल जहाँ केरल में है वहाँ पे एपीएमसी एक्ट नहीं है, वहाँ पे कांग्रेस भी रही है सत्ता में, वहाँ नहीं है। तो इनका अलग रवैया अपने जगह, दूसरे जगह अलग रवैया। ये दूसरे जगह कहेंगे हमें अभिव्यक्ति की आज़ादी दो और इनके यहाँ कुछ बोल दो तो लोग कटवा देते हैं, छः इंच छोटा करवा देते हैं। और जो किसान लोग जो कह रहे हैं, किसान यूनियन के मैं बहुत नेताओं को सुन रहा हूँ, हमें बिल लेना ही नहीं है, हमें बिल चाहिए नहीं, हमें ये कानून वापस लो, कानून रद्द करो। अब जितने भी व्यूअर्स हैं आपके, आपको मैं सवाल करता हूँ, आप लड़की देखने जाते हो शादी के लिए, आप कहते हो लड़की पसंद नहीं आई तो आप बताते हो लड़की लड़के से गोरी है, काली है, सांवली है, मोटी है, नाटी है, लंबी है, कुछ तो वजह वजह देते हो कि ये कानून मुझे पसंद नहीं आया, आप आप ये पसंद नहीं, इसका वजह है।
ये चीज मुझे पसंद नहीं है। हाँ,
तो आप जो वजह यानी जो प्रावधान है कानून में वो बताइए कि ये प्रावधान है, इसको सरकार बदल ले वो। और यदि आपको ये कुछ भी नहीं कहते हुए यदि आप लड़की को रिजेक्ट करते हो तो इसका दो कारण होता है, या तो आपके बेटे ने कहीं मुंह काला किया हुआ है जिसका दबाव है कि आप कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए आप इसको स्वीकार मत करना, तो वही हो रहा है।
लव मैरिज। हम्म हम्म
अब मुंह काला किया हुआ है भारत किसान यूनियन ने आज तक 2000 से लेकर के आज तक 2019 चुनाव तक, लोकसभा चुनाव तक कांग्रेस के इसने माल खा करके उसका समर्थन किया है और आधिकारिक रूप से अखबारों में लिख करके दिया है कि भारतीय किसान यूनियन कांग्रेस का समर्थन करते हैं।
हम्म
या दूसरा वजह है कि जो आपके बाप है उसने कहीं मोटा माल पकड़ लिया है और वो कह रहे हैं कि हम लड़की से, इस लड़की से शादी नहीं करेंगे। तो आपके बेटे ने जो बाप ने जो मोटा माल पकड़ा हुआ है उस मोटा माल से पिज्जा आ रहा है, उस मोटा माल से वो टेंट में एसी लग रहा है, वो पैर मसाज मशीन लग रहा है।
ट्रॉलियां मिल रही हैं।
तो ये जो मोटा माल है ना, और ये मोटा माल कहाँ से आता है? ये मोटा आता है अर्बन नक्सल्स के, जिसको फंडिंग कौन करता है? आईएसआई। ये मोटा माल आता है खालिस्तानियों से, जिसको समर्थन कौन करता है? आईएसआई।
हम्म
और जो शाहीन बाग का मॉडल था, आज तक मैंने किसानों को हमेशा देखा है वो कभी नहीं कहते हैं कि हम टोल टैक्स नहीं लेने देंगे, आप टोल खुला कर दो। क्यों?
हम्म
भारत के राजस्व को घटाओ। आप दूसरा कहते हैं हम सड़क जाम कर देंगे। अतिक्रमण की सोच दो ही लोगों में है। पूरे आप चले जाइए, पूरे विश्व को पढ़ लीजिए। एक जो नक्सली होते हैं जो अतिक्रमण करते हैं, क्योंकि बंगाल में आप जाइए, झारखंड में जाइए या छत्तीसगढ़ में जाइए, उनके जो इलाका है वहाँ पे पुलिस नहीं जा सकती है। जो बड़ा बड़ा राव का जो सोच है, जिसकी रिहाई की मांग या किसान आंदोलन में चल रही है, उसका भी तो यही सोच है कि जहाँ पे नक्सली हैं उस जंगल में आप नहीं जाइए, उस जंगल का इलाका हमारा, वो अतिक्रमण का है।
हाँ। हम्म
दूसरा अतिक्रमण मुगलों का है, चाहे वो आ, मंदिर को तोड़ करके मस्जिद बना दो, सड़क के बीच में कब्रगाह बना दो, मस्जिद बना ये, या शाहीन बाग के सड़कें जाम कर दो, या अन्य कारणों से आ, बनारस में बनारस में जो मंदिर था उसको तोड़ करके बना दो या मथुरा में बना दो।
लोगों को परेशान।
तो दो ही सोच है हिंदुस्तान में या पूरे विश्व में, चाहे बंगाल वो पूरे विश्व को देख लीजिए, नक्सली और दूसरे ये मुगलिया, ये दोनों सोच ही अतिक्रमण करते हैं, सड़कें जाम करते हैं और भारत के राजस्व को घाटा पहुंचाते हैं। आज के दिन अगर ये कह रहे हैं टोल टैक्स नहीं लेने देंगे तो इसके पीछे भी वही सोच है, नक्सलियों का भी टैक्स मत दो, तुम हमें दो, लेवी दो। तो यहाँ पे लेवी वाला ही फंडा चल रहा है, ये जो फंडिंग हो रही है सारा लेवी ही चल रहा है, और दूसरा अतिक्रमण। तो ये अब आंदोलन में किसान की मांगे क्या है, आप बैठिए ना, आप देखिए कुछ दिन ऐसा होगा ना जो शाहीन बाग का हुआ, जनता मिलकर गरियाना शुरू कर दी और धीरे धीरे लोग समझ में आने लगा। अब इस आंदोलन का भी वही होने लगा, जनता ये सवाल करने लगेगी कि तुम्हें बिल में क्या प्रॉब्लम है, बैठो और बताओ कि पॉइंट नंबर वन पसंद है नहीं है, क्यों नहीं है यह बताओ। सरकार से करेगी, जब सरकार कह रहे हैं कि मैं सारी बातें लिख करके देने को तैयार हूँ, उसके बाद भी मुझे लड़की तुम्हारी पसंद नहीं आई है, तो या तो तुमने कहीं मुंह काला किया हुआ है या तो तुम्हारे बाप ने कहीं मोटा माल पकड़ा हुआ है। तो अब ये हम तुम्हारे इस मोटे माल के चक्कर में देश की जनता जयपुर जाना चाहेंगे दिक्कत आएगी, आज पंजाब जाना चाहेंगे दिक्कत आ रही है, आज हरियाणा जाना चाहेंगे दिक्कत आएगी। आप कब्जा करके आप चढ़ाई करना चाहते हैं। और उसके बाद क्या हुआ था शाहीन बाग के बाद, शाहीन बाग यहाँ बैठा हुआ था और दंगा कहीं और हो रहा था, दिल्ली में बैठे हुए हैं ये, कहीं दंगा कहीं पंजाब में ना हो जाए, हरियाणा में ना हो जाए। और इसके भी इनपुट अब धीरे धीरे आ रहे हैं सामने, जैसी स्थिति बन रही है। और आप अगर कर रहे हैं, मैं जो कह रहा हूँ ना कि जनता खिलाफ इनके हो जाएगी, अभी तक तो हम किसानों के आंदोलन के समर्थन में थे, किसानों की दयनीय स्थिति आप जाइए बिहार में, वहाँ के लोग छोटे छोटे किसान हैं, वो खेती करते हैं, बेटी के लिए ज़मीन के लिए खेत बेचना पड़ता है उनको, तो वो इस आंदोलन इस कानून से खुश है। आखिर ये दर्द कौन है जिनके पास ट्रक है, ट्रक पे खालिस्तान जिंदाबाद के पोस्टर लगे हुए हैं, वे ट्रक वाले, वो जो पिज्ज़ा खाने वाले किसान हैं, वो जो आलीशान बिल्डिंगों में रहने वाले हैं, जो ये मर्सिडीज़ गाड़ियों में घूमने वाले और तुसी वैंडदी वैंडदी करने वाले जो हैं, ये किसान को ही तकलीफ़ें हैं। इसलिए अब समय आ गया है कि अब जनता इनसे सवाल पूछेगी कि आखिर क्यों बैठे हो।
ठीक है, ठीक है भैया, यहाँ पे एक और प्रश्न बड़ा ज़रूरी हो जाता है कि जैसे ये पंजाब से, हरियाणा से ये जो किसान आके, मुख्यतः ये पंजाब से आके बैठे हुए हैं, तो अगर मेरे को अगर याद आता है जब मैंने बिहार इलेक्शन कवर किया था तो बिहार के किसानों की हाल याद आती है कि जिसको अगर अपनी बेटी की शादी करनी है तो उनको एक कट्ठा दो कट्ठा ज़मीन बेचना होता है, या फिर अपने लड़के को सरकारी नौकरी में लगवाना है तो रिश्वत के लिए भी उसको सरकारी अपनी जो ज़मीन होती थी उसको बेचना होता था।
जी जी बिल्कुल।
तो क्या ये जो बिल है ये उन किसानों के लिए फ़ायदेमंद और इनके लिए नुकसान है?
देखिए सच्चाई यही है कि ये जो बिल है ये छोटे किसान जो 90 परसेंट तक किसान है, देखिए एमएसपी पे मात्र छः परसेंट खरीदारी होती है और वो उसके होते हैं जो बड़े किसान होते हैं।
हाँ। हाँ।
तो 94 परसेंट जो किसान हैं जो एक्चुअल में गरीब हैं और जिसका चेहरा दिखा करके, जिसके फ़ोटो दिखा करके ये लोग अय्यासियाँ करना चाहते हैं। देखो दलित आंदोलन में भी यही होता है।
हम्म।
आपके घर के पास जो मोची हैं, आपके घर के पास जो छोटे छोटे काम करने जो नाली साफ करने वाले हैं, इनका तस्वीर दिखा करके ग्रुप ए का अधिकारी प्रमोशन ले लेता है कि हम दलित हैं, हम एस सी हैं, हम एस टी हैं, हमें प्रमोशन दो।
हाँ।
और ये जो बेचारे छोटे लोग हैं, इनके नाम पे राजनीति होती है, इनका दोहन होता है और ये ऐसे ही रह जाते हैं। और जो आई ए एस होते हैं, जो रिजर्वेशन का फ़ायदा लिए होते हैं, वो मोची इसका तिरस्कार करते हैं। वही हाल है, ये बड़े किसान हैं, ये छोटे किसानों पे आढ़ती बन जाते हैं, ये ठेकेदार बन जाते हैं और छोटे किसानों को दबाते हैं, कुचलते हैं। तुम्हारे कहते हैं कि तुम्हारा जो टमाटर है, तुम्हारा जो चावल है वो दस क्विंटल है, सौ क्विंटल है, ला मुझे, मैं बीस रुपये दूंगा, मैं पाँच रुपये दूंगा, मैं तीन रुपये दूंगा।
हम्म।
ऐसा करके ये लोग खरीदते हैं और ये लोग महंगे दामों में बेच देते हैं। और इसमें कुछ मिलीभगत एफ सी आई के लोगों से भी होती है।
हम्म।
तो वैसे लोगों को समृद्ध जब तक नहीं करेंगे नाइन्टी फोर परसेंट, तब तक आप सिक्स परसेंट के दबाव में जो बचा हुआ, जो तबाह हुआ नाइन्टी फोर परसेंट का जो किसान है, उसे समृद्ध करने के लिए ये कानून है, जिसको ये जो छः परसेंट के जो लोग हैं जो कब्जा किए हुए हैं नाइन्टी फोर परसेंट पे, कहीं ना कहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे में कब्जा ही माना जाएगा, वो प्रताड़ित समझ रहे हैं, वो सड़कों पे आके जाम कर रहे हैं। और उस पूरे आंदोलन को अब हाईजैक कर लिया गया अर्बन नक्सलियों के द्वारा। शाहीन बाग मॉडल बनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन उस बार भी आप फेल हुए थे और इस बार भी फेल हुए। और आप कह रही थी कि पिज़्ज़ा खाता, पिज़्ज़ा इटली का बहुत फेमस डिश है और इटली से के कौन कौन लोग हिंदुस्तान में हैं ये बताने की ज़रूरत नहीं है। नानी घर से आ रहा है पिज़्ज़ा, खाने दीजिए, कुछ दिन के बाद ये खुद ही शांत हो जाएंगे।
ठीक।